जिन्दगी एक बार मिलती है, बिल्कुल गलत है, सिर्फ मौत एक बार मिलती है, जिन्दगी हर रोज मिलती है, बदल जाओ वक्त के साथ, या फिर वक्त बदलना सीखो, मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो, जिन्दगी में टेंशन ही टेंशन है, फिर भी इन लि जो पलगकर उपर आता है, खुद से जीतने की जिद है, मुझे खुद को ही हराना है, मैं भीर नहीं हूँ दुनिया की, मेरे अंदर एक जमाना है, ख्वाहिशों का कैदी हूँ, मुझे हकीक्ते सजा देती है, आसान चीजों का शौक नहीं, मुझे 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 मज़ा दे के लिए कुछ गलत फेहमी भी जरूरी है दुआ कभी साथ नहीं छोड़ती और बदुआ कभी पीछा नहीं छोड़ती जो दोगे वही लोट कर आएगा चाहे वह इज़त हो या फिर धोखा अहनकार उसी को होता है जिसे बिना किसी संधर्श के सब कुछ प्राप्थ होता है औ तो उसके पास होता है फुनर तो सब में होता है साहे फर्क बस इतना होता है किसी का छिप जाता है किसी का छप जाता है कर्म भूमी की दुनिया में श्रम सभी को करना है भगवान सिर्फ लकीरे देता है रंग हमें ही भरना है आप कभ सही थे इसे कोई याद नहीं रखता इ और कौन आपका बुरा जिन्दगी मुश्किलों से भरी हुई है। होसला हमें अपने अंदर भरना है। मुश्किले हर एक इनसान पे आती है। कोई निखर जाता है तो कोई बिखर जाता है। नसीब हर किसी का अच्छा नहीं होता। अपना नसीब खुद बनाना पड़ता है। जो अपना नसीब बनाता है। वही इतिहास रचता है। समय और जिन्दगी दुनिया के सरवश्रेष्ट शिक्षक है। जिन्दगी समय का सदुपयोग सिखाती है और समय हमें जिन्दगी की कीमत सिखाता है। अगर आप सही हो तो, कुछ सही साबित करने की कोशिश ना करो, बस सही बने रहो गवाही खुद वक्त देगा, मत सोच इतना जिन्दगी के बारे में, जिसने जिन्दगी दी है, उसने भी तो कुछ सोचा होगा, अच्छी के साथ अच्छा बने, बुरे के साथ बुरा नहीं, क्योंकि हीरे को हीरे से तराशा तो जा सकता है पर कीचर से कीचर साफ नहीं हो सकता है कभी किसी की बुराई मत करो क्योंकि बुराई तुमने भी है और जुबान दूसरों के पास भी अपने रिष्टों और पैसों की कद्रेक समान करें दोनों को कमाना मुश्किल है, लेकिन गवाना बहुत आसाल, अहनकार और संसकार में फर्क है, अहनकार दूसरों को जुका कर खुश होता है, संसकार स्वयम जुक कर खुश होता है, किसी से बहस में जीतने के बजाए उसे मौन रहकर पराजित करिए, क्योंकि जो आपके साथ ह तत्पर रहता है, वह आपके मोन को कभी सहन नहीं कर पाएगा, शब्द और सोच दूरिया बढ़ा देते हैं, क्योंकि कभी हम समझ नहीं पाते, और कभी हम समझा नहीं पाते, जो व्यक्ति आपको समझाए भी और स्वयम आपको समझे भी, वही व्यक्ति दिल के सबसे करीब ह परन्तु आज के समय में ऐसे व्यक्ति नसीब वालों को ही मिलते हैं। परन्तु आज की होनी चाहिए। परन्तु नहीं होती। लेकिन भूंज जिन्दगी भर सुनाई देती है। जब किसी इनसान पर से विश्वास तूट जाता है। तो माफी का कोई मतलब नहीं रह जाता। अच्छे लोगों की परीक्षा कभी न लीजिये। क्योंकि वे पारे की तरह होते हैं। जब आप उन पर चोट करते हैं तो वे तूटते नहीं हैं। लेकिन फिसल कर चुपचाप आपकी जिन्दगी से निकल जाते हैं। आशाय ऐसी हो जो मंजिल तक ले जाए। मंजिल ऐसी हो जो जीवन जीना सीखा दे। जीवन ऐसा हो जो संबंधों की कदर करे। जबकि बनाने और मनाने में पूरा जीवन लग जाता है। प्रेम सदा माफी मांगना पसंद करता है। और अहनकार सदा माफी सुनना पसंद करता है। जो इनसान खुद के लिए जीता है। उसका एक दिन मरं होता है। पर जो इंसान दूसरों के लिए जीता है, उसका हमेशा स्मरन होता है, किसी ने घड़े से पूछा कि तुम इतने थंडे क्यों हो, घड़े ने उत्तर दिया, जिसका अतीव भी मिट्टी और भाविश्य भी मिट्टी, उसे किस बात पर गर्मी होगी, ठोकर लगने का मतलब य यह होता है कि आप संभल जाएं.